एक बार की बात है, एक बहुत अमीर व्यक्ति था। उस व्यक्ति के पास पैसों की कोई कमी नहीं थी। आलीशान घर था, बहुत सारे नौकर थे, गाड़ियाँ थी। उस व्यक्ति का एक ही लड़का था। एक दिन उस व्यक्ति ने सोचा कि उसका बेटा बचपन से ही आलीशान ज़िंदगी जी रहा है, उसने कभी गरीबी नहीं देखी। क्यों ना उसे ये दिखाया जाए कि गरीब लोग कम पैसों में कैसे ज़िंदगी गुजारते हैं, जिससे वो पैसों की अहमियत को समझ सके। ऐसा सोचकर एक दिन वो अपने बेटे को शहर से बाहर अपने एक दोस्त के फार्म में कुछ दिन रहने के लिए चला गया। उस व्यक्ति ने अपने दोस्त के फार्म में दो दिन बिताए और और वहाँ से चले गए। रास्ते में उस अमीर व्यक्ति ने अपने बेटे से पूछा, तुम्हें उस गरीब परिवार के साथ दो दिन रहकर कैसा अनुभव हुआ? क्या तुमने उनकी गरीबी को देखकर कुछ सीखा? उस बच्चे ने जवाब दिया, मुझे वहाँ बहुत सी बातें सीखने को मिली, जैसे हमारे घर पर बहुत सारे नौकर हैं जो हमारे लिए खाना बनाते हैं, लेकिन वो लोग खुद खाना बनाते हैं और साथ में मिलकर प्यार से खाते हैं। हमारे पास शहर में सिर्फ एक डॉगी है और उनके फार्म में चार हैं। हम खाने के लिए बाज़ार से कई दिन की पुरानी सब्जियां खरीद कर लाते हैं और वो अपनी सब्जियां खुद उगाते हैं। हमारे पास नहाने के लिए छोटा सा स्विमिंग पूल है और उनके फार्म से दूर बड़ी सी नदी है। हमारी सुरक्षा के लिए घर के चारों तरफ बड़ी बड़ी दीवारें हैं और उनके पास दोस्त है और पड़ोसी है। अंत में उस लड़के ने कहा, थैंक यू डैड, मुझे ये दिखाने के लिए कि हम कितने गरीब हैं। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। धन्यवाद।